दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Prefectprayash में फिर से एक बार आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक microbiology से है और आज हम culture media के बारे में पढ़ेंगे। आज हम जानेंगे culture media kya hota hai, कितने प्रकार के होते हैं, कैसे बने होते हैं, उनका यूज क्या होता है। दोस्तों, microbiology में culture media का यूज बैक्टीरिया को ग्रो कराने के लिए करते हैं। तो चलिए देखते हैं culture media के में होता क्या है। दोस्तों, culture media दो शब्दों से मिलकर बना होता है, पहला कल्चर और मीडिया। कल्चर और मीडिया। कल्चर का मतलब होता है ग्रोथ, क्या होता है? ग्रोथ। और मीडिया का मतलब होता है मीडियम, क्या होता है? मीडियम। अब ग्रोथ की हिंदी देखी जाए तो यहाँ पे हो जाएगी वृद्धि, और मीडियम का मतलब देखा जाए तो हो जाएगा माध्यम। अब इसका परिभाषा साफ साफ निकल के आता है कि किसी भी जीव को वृद्धि करने के लिए यानी ग्रोथ करने के लिए एक माध्यम की आवश्यकता होती है, उसे हम culture media कहते हैं। दोस्तों, culture media हर चीज़ के लिए आवश्यक होती है, यानी हर जीव के लिए आवश्यक होती है, ठीक है, चाहे वो उसके पोषण के हिसाब से हो और चाहे वो उसके, अ, पर्यावरण के हिसाब से यानी इन्वायरमेंट के हिसाब से हो। दोस्तों, यहाँ पर हम microbiology में culture media का यूज बैक्टीरिया, फंगस को ग्रो कराने के लिए करते हैं। दोस्तों, ये अलग-अलग प्रकार के न्यूट्रिएंट से बने होते हैं। जैसे कि मान लीजिए कोई बैक्टीरिया है, वो बैक्टीरिया को, अ, एरोबिक कंडीशन में ग्रो करता है, तो उसके लिए हम एरोबिक कंडीशन बनाएंगे और उसको ग्रो कराएंगे। क्यों हम कराते हैं ये अभी हम बाद में पढ़ते हैं। दोस्तों, पहले हम इसका डिफिनेशन देखते हैं कि culture media का एक परफेक्ट डिफिनेशन क्या होता है। Culture media का जो डिफिनेशन होता है, ये culture media is a special medium use microbiological laboratory to grow different kind of micro organism. A culture media is compose of different nutrient that are essential for microbial growth. यानी कि culture media एक प्रकार का स्पेशल मीडिया होता है जो कि माइक्रोबायोलॉजिकल लेबोरेटरी में यूज किया जाता है grow of different grow to different kind of micro organism, यानी कि अलग-अलग प्रकार के सूक्ष्म जीवों को ग्रो करने के लिए हम culture media का यूज करते हैं। Culture media डिफरेंट न्यूट्रिएंट्स अलग-अलग प्रकार के पोषणों से बने होते हैं और जो कि अलग-अलग बैक्टीरिया के लिए अलग-अलग पोषण आवश्यकता होती है, उसी के हिसाब से वो बने होते हैं। दोस्तों कि नीड ऑफ culture media, यानी कि आवश्यकता क्यों होती है culture media को बनाने की।
तो दोस्तों कल्चर मीडिया को बनाने की आवश्यकता इसलिए होती है क्योंकि हमें अलग अलग प्रकार के बैक्टीरिया को ग्रो कराना पड़ता है, क्योंकि अलग अलग सैंपल में अलग अलग प्रकार के बैक्टीरिया आते हैं और उन्हें हमको आइडेंटिफाई करना पड़ता है कि कौन प्रकार के बैक्टीरिया है, उनको हम किस प्रकार का एंटीबायोटिक दें जिससे वो मरीज ठीक हो सके। तो दोस्तों यहाँ पे एक ही होता है पॉइंट जो कि हम बैक्टीरिया को या कल्चर कराते हैं, तो वह है bacteria bacteria mix population population in nature, यानी कि जो बैक्टीरिया होते हैं वो मिक्स पॉपुलेशन में होते हैं नेचर में। तो उनको हम क्या करते हैं, जो बैक्टीरिया को हमको आवश्यक होती है उस बैक्टीरिया को उसके हिसाब से मीडिया देकर यानी माध्यम देकर हम उसको ग्रो करा लेते हैं। अब दोस्तों हम देखते हैं कि कल्चर मीडिया का कंपोजिशन क्या होता है। कंपोजिशन ऑफ कल्चर मीडिया क्या देखेंगे, composition of culture media, composition of culture media. दोस्तों कंपोजिशन की बात करें तो culture media water, water, electrolyte, electrolyte, peptone, peptone, meat यानी मांस, ब्लड और सीरम प्लस एगार, प्लस एगार, ये मिलकर कल्चर मीडिया बना होता है। यानी कि water, electrolyte, peptone, meat, blood और सीरम और एगार मिलकर कल्चर मीडिया का निर्माण होता है। इतने सबस्टेंस को जब हम मिलाते हैं तो हमारा कल्चर मीडिया तैयार होता है और इस कल्चर मीडिया को हम बैक्टीरिया या फंगस को ग्रो कराने के लिए यूज करते हैं। दोस्तों अब हम जानते हैं कि आ, हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं बैक्टीरिया को कल्चर मीडिया में। जब वो ग्रोथ करते हैं तो हम किस प्रकार से, किस माध्यम से हम उनका आइडेंटिफिकेशन करते हैं। Identification of bacteria, identification of bacteria, identification of bacteria, यानी कि हम जब कल्चर मीडिया में इसको ग्रोथ कराएंगे और बैक्टीरिया का ग्रोथ हो जाएगा तो हम कैसे देखेंगे कि कौन सा बैक्टीरिया किस प्रकार है, उस किस माध्यम से हम देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला होता है हमारा वो है शेप, यानी कि जब कल्चर मीडिया ग्रो करता है, जब बैक्टीरिया कोई ग्रो करता है कल्चर मीडिया में तो हम उसके शेप के हिसाब से देखते हैं कि ये कौन सा बैक्टीरिया है, ठीक है। फिर उसके बाद में साइज, साइज, साइज से भी हम बता सकते हैं कि ये कौन सा बैक्टीरिया है। ऑर्डर, ऑर्डर, सरफेस, सरफेस, पांचवा हमारा रहेगा कंसिस्टेंसी, यानी कि वो Semi solid है, Solid है या फिर Liquid में है, उसके हिसाब से भी हम देख सकते हैं कि ये कौन सा बैक्टीरिया है। जब ग्रो करेगा प्लेट में कल्चर वो बैक्टीरिया, तो हम उसके हिसाब से पता लगा लेंगे। दोस्तों कलर, कलर से भी हम बैक्टीरिया के ग्रोथ को बता सकते हैं। और इवोल्यूशन, सातवां हो जाएगा हमारा इवोल्यूशन, यानी shape, size, order, surface, consistency, colour और इवोल्यूशन के आधार पर हम आइडेंटिफिकेशन करते हैं बैक्टीरिया का। टाइप ऑफ कल्चर मीडिया, यानी कल्चर मीडिया को कितने प्रकार से बांटा गया है। तो दोस्तों कल्चर मीडिया जो है वो थ्री वे में डिवाइड किया गया है। पहला, पहला base on physical stage, base on physical stage. इसके अंतर्गत कल्चर मीडिया को तीन भागों में बांटा गया। पहला Solid, Solid मीडियम, दूसरा Liquid medium, Liquid medium और तीसरा semi solid medium, semi solid medium, semi solid medium. और दूसरा जो है वो base on the ingredient, base on the ingredient, base on the ingredient, यानी उसके इंग्रेडिएंट, यानी उसमें क्या मिक्स होगा, किसका, किस किस प्रकार का मिक्सिंग होगा, तो वो उसके इंग्रेडिएंट के हिसाब से बांटा जाएगा। तो इसको हम दोस्तों चार बेस ऑन इंग्रेडिएंट जो है इसको हम चार पार्ट में डिवाइड किए। पहला सिंपल, सिंपल मीडियम, सिंपल मीडियम, दूसरा कॉम्प्लेक्स मीडियम, दूसरा कॉम्प्लेक्स मीडियम और तीसरा synthetic medium, synthetic medium, synthetic medium.
और चौथा था स्पेशल मीडियम, स्पेशल मीडियम। और फिर जो तीसरा वाला है वो है प्रेजेंट ऑफ ऑक्सीजन, यानी कि प्रेजेंट ऑफ ऑक्सीजन यानी कि एब्सेंट रहेगा तो एनारोबिक और प्रेजेंट रहेगा तो वो एरोबिक। अब हम यहाँ पे लेते हैं, इसको हम नंबरिंग कर लेते हैं, तीन नंबर हो जाएगा ये, दो नंबर और एक number. Base on O two present, इसके हिसाब से बांटा गया तो हो गया पहला एरोबिक और दूसरा एनारोबिक। अब दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कल्चर मीडिया को हम तीन भागों में डिवाइड किए। पहला base on physical stage, base on the ingredient और बेस ऑन ओ टू प्रेजेंट, यानी कि ऑक्सीजन के प्रेजेंट और एब्सेंट के हिसाब से हम दो भागों में बांटे, इंग्रेडिएंट के हिसाब से चार भागों में बांटे और फिजिकल स्टेट के हिसाब से हम तीन भागों में बांटे। पहला जो फिजिकल स्टेट का है वो पहला है Solid, लिक्विड और semi solid medium. Base on ingredient के हिसाब से देखा जाएगा तो simple media, complex media, synthetic media और स्पेशल मीडिया। दो दो उसके बाद में हम यहाँ पे प्रेजेंट ऑफ ऑक्सीजन, तो यहाँ पे एरोबिक और एनारोबिक। दोस्तों जो अब दोस्तों हम फिजिकल स्टेट के हिसाब से देखें तो जो Solid मीडिया होता है इसमें दो परसेंट एगार यूज किया जाता है, यानी कि जो कंपोजीशन हमने बताया था कि water, electrolyte, peptone, meat, blood, serum, agar, इसमें से दो परसेंट एगार यूज किया जाता है Solid मीडिया के प्रिपरेशन में। और इसके जो एग्जाम्पल हैं वो हैं न्यूट्रिएंट एगार, न्यूट्रिएंट एगार एक प्रकार का कल्चर मीडिया है। दूसरा हो जाएगा Blood अगार, Blood अगार। दोस्तों यहाँ पे Blood मिलाया गया तो यहाँ पे Blood अगार हो गया और अगार यहाँ पे दो परसेंट में यूज किया गया है। दोस्तों जो Liquid media होता है, Liquid media होता है इसमें किसी भी प्रकार का एगार नहीं यूज किया जाता है, नो एगार, नो एगार, यहाँ पे एगार का यूज हम नहीं करते हैं। और इसका जो उदाहरण है वो है न्यूट्रिएंट ब्रॉथ, यानी कि ये कल्चर मीडिया जो न्यूट्रिएंट ब्रॉथ है वो Liquid medium रहेगा। कैसा मीडियम रहेगा? Liquid medium रहेगा दोस्तों। और जो Semi solid media होता है इसमें जीरो पॉइंट फाइव परसेंट अगार का यूज किया जाता है, जीरो पॉइंट फाइव परसेंट का अगार यूज किया जाता है। और ये मोटालिटी होते हैं, ठीक है दोस्तों, जिसका उदाहरण भी है मोर्टालिटी अगार। कौन सा हो जाएगा? मोर्टालिटी अगार।
दोस्तों हम आपको बता दें कि जो यहाँ पे बेस ऑन इंग्रेडिएंट के हिसाब से देखा जाए तो इसमें जो स्पेशल मीडिया है वो ज़्यादा यूज होता है और आज हम इसी के बारे में पढ़ेंगे। ये लगभग सात प्रकार के होते हैं और ये तीसरा वाला हम आज जानेंगे प्रेजेंट ऑन ऑक्सीजन के हिसाब से। तो ऑक्सीजन के हिसाब से एरोबिक और एनारोबिक को पढ़ेंगे और स्पेशल मीडिया को पढ़ेंगे, इसके सारे टाइप को। दोस्तों हम पढ़ रहे हैं स्पेशल मीडिया जो कि microbiology में सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है। दोस्तों स्पेशल मीडिया का जो पहला प्रकार है वो है Enriched media. कौन सा? Enriched media. Enriched media. दोस्तों इसकी डिफिनेशन की बात करें तो when, when basal media, when basal media is added some nutrient such as blood, serum और एग, यानी कि जब किसी बेसल मीडिया और बेसल मीडिया को दोस्तों सिंपल मीडिया भी कहते हैं, यानी कि जब किसी सिंपल मीडिया में किसी प-, कुछ प्रकार के न्यूट्रिएंट को मिलाया जाता है तो उसे हम इन-, Enriched media कहते हैं, और वो जो न्यूट्रिएंट होगा वो होगा Blood, सीरम और एग। यानी कि जब किसी सिंपल मीडिया में Blood, सी-, सीरम और एग को मिला दिया जाता है तो उसे हम Enriched media कहते हैं। दोस्तों Enriched media का जो एग्जाम्पल है, Enriched media का एग्जाम्पल है पहला Blood अगार, Blood अगार, दूसरा है चॉकलेट अगार, चॉकलेट अगार, और तीसरा है जो Loeffler serum slope, Loeffler serum slope. दोस्तों Blood अगार आप देखे होंगे वहाँ पे पिछले, पिछले पार्ट में कि हम उसमें Blood अगार को क्या बताए हैं, Solid मीडिया बताए हैं, चॉकलेट अगार को Solid मीडिया बताए हैं। दोस्तों जो ये चॉकलेट अगार होता है वो हम निम्नोफिलस इन्फ्लुएंजा के ग्रोथ कराने के लिए यूज करते हैं, निम्नोफिलस फिलस इन्फ्लुएंजे। और जो लोफरल सीरम स्लोप होता है उसका यूज हम बैक्टीरियम डिप्थेरी के लिए करते हैं। किसके लिए? बैक्टीरियम डिप्थेरी के ग्रोथ के लिए करते हैं।
लोफरल सीरम स्लोप का उपयोग हम बैक्टीरियम डिप्थेरी के ग्रोथ कराने के लिए करते हैं। और चॉकलेट अगार का जो यूज होता है वो हम हिम्नो, निम्नोफिलस इन्फ्लुएंजा के ग्रोथ कराने के लिए करते हैं। अब हम स्पेशल मीडिया में दूसरे प्रकार के मीडिया की बात करें तो दूसरा प्रकार का मीडिया हमारा है Inrichment media. Inrichment media दोस्तों Liquid media होता है। This media is type of liquid media which have a stimulation effect on the bacteria to infecting on the competitor. This result in the absolute increase in the number of wanted bacteria rate to other bacteria. Example salmonella being overgrow by E. coli, by E. coli. दोस्तों इसका मतलब है कि इसमें एब्सोल्यूट जो बैक्टीरिया होते हैं, हमें वांटेड बैक्टीरिया जिसे चाहिए होता है, जो बैक्टीरिया को ग्रो कराना होता है वो ग्रो हो जाते हैं, और जो जिसको नहीं चाहिए होता है वो ग्रो नहीं करते हैं। जैसे कि salmonella being overgrow by E coli. तो हम Inrichment media के उदाहरण की बात करें तो इसका पहला उदाहरण हो जाएगा tetrathionate broth, tetrathionate broth, और दूसरा हो जाएगा alkaline, alkaline peptone water, peptone water. दोस्तों हमने दो पढ़ लिया, पहला पढ़ लिया Enriched media, Enriched media, और दूसरा पढ़ लिया Inrichment media, Inrichment media. अब हम चलेंगे तीसरे पे। तीसरा हमारा है Selective media. तीसरा प्रकार हमारा है Selective media, selective media, selective media. दोस्तों नाम से ही पता चल जाता है कि सेलेक्टिव होगा कोई चीज़, यानी कि ये हम सेलेक्टिव बैक्टीरिया को ग्रोथ कराने के लिए करेंगे। यह बहुत सारे बैक्टीरिया हैं। तो इसका हम डिफिनेशन लेते हैं। तो these media are, these media are used to isolate, these media are used to isolate a particular, particular bacteria from specimen, specimen where mixed, mixed bacteria flora is expected. दोस्तों इसका हो जाएगा in definition, these media are used to isolate a particular bacteria from specimen where mixed bacteria flora is expected. यानी कि इस प्रकार के कल्चर मीडिया का यूज हम पर्टिकुलर बैक्टीरिया को यानी वांटेड बैक्टीरिया को पाने के लिए या ग्रोथ कराने के लिए करते हैं, जबकि बैक्टीरिया के बहुत सारे फ्लोरा प्रेजेंट हों उस स्पेसिमेन में। दोस्तों इसके एग्जाम्पल की बात करें तो इसके एग्जाम्पल में पहला आता है डीसीए और दूसरा आता है बीएसए। डीसीए का दोस्तों फुल फॉर्म होता है deoxy deoxy chocolate chocolate citrate agar, deoxy chocolate citrate agar. और बीएसए का फुल फॉर्म होता है बाइल साल्ट अगार। दोस्तों बाइल साल्ट अगार का यूज हम विब्रियो के कॉलोनी को ग्रो कराने के लिए करते हैं। किसके कॉलोनी को ग्रो कराने के लिए करते हैं? विब्रियो कॉलोनी को ग्रो कराने के लिए करते हैं। जबकि डीसीए का उपयोग हम दोस्तों डीसीए का उपयोग हम ग्रोथ ऑफ साल्मोनेला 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 को ग्रोथ कराने के लिए करते हैं डीसीए का, यानी डीऑक्सी चॉकलेट साइट्रेट आकार का यूज हम साल्मोनेला के बैक्टीरिया को ग्रोथ कराने का करते हैं। जबकि बीएसए का उपयोग यानी बाइल साल्ट का अगार का उपयोग हम विब्रियो के कॉलोनी को ग्रोथ कराने के लिए करते हैं। दोस्तों चौथा नंबर है वो है Differential media. दोस्तों नाम से इसमें पता होगा क्योंकि ये डिफरेंशियल मतलब कि डिफरेंट करने के लिए यानी कि भेद पैदा करने के लिए इस मीडिया का उपयोग किया जाता है। चलिए हम इसके डिफिनेशन को भी देखते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा when a medium when a medium contain substance substance which help to distinguish differing character characteristics of bacteria, it is called differential media. दोस्तों यहाँ पे हुआ कि when a medium contains substance when which distinguish different characters of bacteria, it is called differential media. यानी कि इस मीडिया मीडिया में इस ऐसे प्रकार के सबस्टेंस को मिलाया जाता है ताकि अलग-अलग बैक्टीरिया अपना अलग-अलग रूप दिखा सकें, यानी कि वो डिफरेंट डिफरेंट गुण पैदा कर सकें। दोस्तों इसके एग्जाम्पल में बात करें तो Differential media का उदाहरण जो होता है वो पहला होता है मैकांकी मैकॉन्की मीडिया। और दूसरा होता है क्लेड। दूसरा क्या होता है? क्लेड। दोस्तों क्लेड का फुल फॉर्म होता है, क्लेड का फुल फॉर्म होता है cysteine, cysteine lactose, cysteine lactose electrolyte, electrolyte deficient, deficient agar. Clade का फुल फॉर्म होता है दोस्तों cysteine lactose electrolyte deficient agar. दोस्तों यदि हम Differential media के कंपोजिशन की बात करें तो ये प्लांट्स से हम इसका कंपोजिशन पता कर सकते हैं। एक ट्रिक है कंपोजिशन पता करने के लिए, कंपोजिशन के पता करने के लिए हमारे पास एक ट्रिक है। हम एक ऐसे खड़ी लाइन में प्लांट्स लिख लेते हैं, P L A N S. दोस्तों पी से यहाँ पे हो जाएगा पेप्टोन, पेप्टोन, लैक्टोज, और ए से हो जाएगा अगार, और एस से हो जाएगा, सॉरी ए से पहले एन से हो जाएगा न्यूट्रल रेड, न्यूट्रल रेड, और दोस्तों एस से हो जाएगा सोडियम टारकुलेट। यानी कि जो Differential media होता है वो पेप्टोन, लैक्टोज, अगार और न्यूट्रल रेड सोडियम टर्कुलेट से मिलकर बना होता है। दोस्तों मीडिया होता है वो तीन प्रकार के बैक्टीरिया का ग्रो कराता है, L L F, L F और एन एल एफ। दोस्तों एल एल एफ का फुल फॉर्म होगा ना late lactose, late lactose fermenting bacteria, late lactose fermenting bacteria. यहाँ पे आप देख लीजिएगा लेट लैक्टोज फर्मेंटिंग बैक्टीरिया हो जाएगा। एल एफ का होगा लैक्टोज फर्मेंटिंग बैक्टीरिया, ठीक बैक्टीरिया, और यहाँ पे जो एन एल एफ हो जाएगा वो नॉन लैक्टोज फर्मेंटिंग बैक्टीरिया हो जाएगा, नॉन लैक्टोज फर्मेंटिंग बैक्टीरिया। दोस्तों जो एल एल एफ होता है, एल एफ होता है और एन एल एफ बैक्टीरिया होता है वो Differential media पर ग्रोथ कराते हैं और अलग-अलग अपना करेक्टर शो करते हैं। जैसे यहाँ पे एल एफ बैक्टीरिया जो होगा, एल एफ बैक्टीरिया जो होगा वो पिंक कॉलोनी प्रोड्यूस करेगा। कैसा? Pink colony produce pink colony, यानी कि जब इसको प्लेट में ग्रो कराएंगे तो जो एल एल एफ बैक्टीरिया होगा वो पिंक कॉलोनी शो करेगा उस प्लेट में। इसीलिए हम इसका नाम ही दिए हैं दोस्तों डिफरेंट बैक्टीरिया, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट करेक्टरिस्टिक देगा अलग अलग बैक्टीरिया का। तो यहाँ पे जो एल एफ होगा वो प्रोड्यूस पिंक कॉलोनी करेगा। इसका उदाहरण जो है दोस्तों वो आते हैं ई कोलाई, ई कोलाई यानी कि E coli L F bacteria है, और Klebsiella, Klebsiella, Klebsiella E coli lactose fermenting bacteria के उदाहरण हैं दोस्तों। और एल एफ की बात करें, एल एफ यहाँ पे एल एफ हम निकाल लाते हैं इधर से, N L F, N L F non lactose fermenting, sorry non lactose fermenting bacteria की बात करें तो इसमें इसके जो उदाहरण होंगे वो होंगे स्यूडोमोनास, प्रोटियस, साल्मोनेला और सिलेंजेला। दोस्तों जो एन एल एफ होते हैं वो कलरलेस कॉलोनी शो करते हैं, कलरलेस कॉलोनी शो करते हैं या फिर पेल कलर का कॉलोनी शो करते हैं दोस्तों, पेल कलर का कॉलोनी शो करते हैं दोस्तों। इनकी उदाहरण देखी जाए तो इसमें हो जाएंगे स्यूडोमोनास, स्यूडोमोनास और साल्मोनेला, साल्मोनेला। ये दो प्रकार के जो बैक्टीरिया होते हैं दोस्तों वो एन एल एफ होते हैं, और कई सारे होते हैं लेकिन हम यहाँ पर दो शो करते हैं, स्यूडोमोनास, साल्मोनेला, और भी होते हैं जैसे प्रोटियस और सिलेंजेला, ये होते हैं एन एल एफ। और एल एफ होते हैं ई कोलाई और क्लेबसिएला। दोस्तों इसमें ये एल एफ जो होंगे वो Differential media में ये पिंक कॉलोनी शो करेंगे और एन एल एफ जो होंगे वो पेल कलर या कलरलेस कॉलोनी शो करेंगे दोस्तों। दोस्तों हम अगला मीडिया पढ़ते हैं इंडिकेटर मीडिया। दोस्तों अगला हमारा है indicator media, indicator media, indicator media. दोस्तों इंडिकेटर से शो होता होगा कि कोई चीज़ इंडिकेट करता है। तो दोस्तों जो ये इंडिकेटर मीडिया होता है ये कलर को, कलर के इंडिकेट से हम पता कर लेते हैं कि कौन सा मीडिया है। ग्रोथ करेगा तो उसमें कोई ना कोई कलर शो करेगा, अपने अपने बैक्टीरिया अलग अलग अपना कलर शो करते हैं दोस्तों। तो चलिए डिफिनेशन लिख लेते हैं दोस्तों, आप इसको नोट्स भी कर सकते हैं। These media, these media contain an indicate, indicator which जो कि change change colour when ये bacteria bacteria grow in them. दोस्तों यानी कि जब कोई बैक्टीरिया ग्रो करता है तो इंडिकेटर मीडिया जो होता है वो अपना कलर चेंज कर देता है। दोस्तों इसके जो एग्जाम्पल्स हैं वो हैं मैकांकी और Blood अगार। कौन कौन से हैं एग्जाम्पल में बात करें तो मैकांकी, मैकांकी अगार और दूसरा हमारा हो जाएगा Blood अगार। दोस्तों सबके एग्जाम्पल बहुत ज़रूरी हैं, जैसे हम फिर आपको रिपीट कर देते रहे हैं। जैसे Enriched media के जो उदाहरण हैं वो Blood agar, chocolate agar, Loeffler serum slope. और इनरिचमेंट के जो उदाहरण हैं वो हैं टेट्राथायोनोब्राट और alkali peptone water. Selective media के उदाहरण जो हैं वो डी सी ए है, डी सी ए और बी एस ए यानी डीऑक्सी चॉकलेट साइट्रेट अगार और बी एस ए का बाइल साल्ट अगार। दोस्तों Differential media का उदाहरण जो है होता है मैकांकी अगार और क्लेड। क्लेड का फुल फॉर्म होता है cysteine lactose electrolyte deficiency agar. दोस्तों जो Differential media होता है उसका, उसका कंपोजीशन की बात करें तो हम प्लान से देख लेते हैं। प्लान्स मीन्स हो जाएगा peptone, lactose, agar, neutral red और सोडियम टारुलेट। और L L F, N L F और एल एफ क्या ये बैक्टीरिया का ये ग्रोथ करते हैं। एन एल एफ यानी कि ये पेल कलर का कॉलोनी शो करेगा। इसके अंतर्गत स्यूडोमोनास, प्रोटियस, साल्मोनेला और सिलिंजिलेला आते हैं। एल एफ के अंतर्गत दोस्तों क्लेबसेला एकोलाई आते हैं, ये पिंक कलर को शो करते हैं। और एक आता है L L F lact lactose fermenting colony. दोस्तों इंडिकेटर मीडिया का आप उदाहरण यहाँ पर देख ही रहे हैं, मैकांकी अगार हो जाएगा और Blood अगार हो जाएगा। इंडिकेटर मीडिया में चेंज कलर होता है, उसका कलर चेंज हो जाता है इस मीडिया का जब कोई बैक्टीरिया ग्रो करता है। दोस्तों अगला मीडिया हमारा है Transport media. कौन सा मीडिया है? A B C D E F. F number पे आएगा Transport media. Transport media. दोस्तों Transport media से आपको सिंपल से पता चल जाएगा कि ट्रांसपोर्ट करने के लिए यानी कि ऐसे मीडिया का प्रिपरेशन इसलिए किया जाता है क्योंकि एक स्थान से जब दूसरे स्थान तक सैंपल को ले जाया जाता है तो उससे कोई कंटामिनेटेड ना आए, इसी प्रकार से उसको बनाया जाता है कि उसमें कोई कंटामिनेटेड ना आ सके, तो वो हो जाता है Transport media के अंतर्गत। दोस्तों इसका जो उदाहरण देखा जाए तो इसका उदाहरण हो जाएगा buffer, buffer glycerol, buffer glycerol saline transport media. दोस्तों दूसरा उदाहरण इसका हो जाएगा B R media, B R media. और तीसरा हो जाएगा इसका स्टीवर्ड।
Stewart's transport media, Stewart's transport media. दोस्तों ये इसका जो स्टुअर्ट मीडिया का किया जाता है वो Blood कल्चर के लिए किया जाता है। Blood कल्चर के लिए हम इस मीडिया का उपयोग करते हैं। बी आर मीडिया और गया, बफर ग्लिसराइड सैलाइन मीडिया हो गया दोस्तों। बी आर मीडिया दोस्तों जो किया जाता है वो विब्रियो के लिए किया जाता है। किसके लिए किया जाता है? विब्रियो के लिए, यानी विब्रियो की कॉलोनी को ग्रो कराने के लिए हम Transport media में बी आर मीडिया का यूज करते हैं दोस्तों। दोस्तों की बात करें तो अगला स्पेशल मीडिया में आता है Sugar media. Sugar media का डेफिनेशन जो है वो sugar media help in identification of bacteria, glucose, lactose, sucrose, यानी कि इसमें ग्लूकोज, ग्लूकोज, लैक्टोज और शुगर मिले होते हैं, सुक्रोज मिगल मिले होते हैं। The colour, the colourless medium turn pink, यानी कि जो मीडिया होता है वो कलरलेस होता है, उसके बाद वो पिंक कलर शो करने लगता है with production of acid by bacteria. क्यों करने लगता है? क्योंकि बैक्टीरिया एसिड, एसिड का प्रोडक्शन करती है जिससे पिंक कलर शो हो जाता है और एक प्रकार का गैस, गैस प्रोड्यूस होता है और इंडिकेशन के लिए गैस प्रोड्यूस होता है गैस बबल के रूप में, जिसको हम डरहम्स ट्यूब में देख लेते हैं। किसमें देखते हैं दोस्तों? डरहम्स ट्यूब में उसको बबल्स को, गैस बबल्स को देख पाते हैं। तो हम उस इस प्रकार से बैक्टीरिया को पता लगाते हैं कि किस प्रकार का बैक्टीरिया है। इस प्रकार से Sugar मीडियम काम करता है। तो Sugar मीडियम में जो कलरलेस होता है वो पिंक कॉलोनी शो करता है और गैस प्रोड्यूस करता है दोस्तों, गैस प्रोड्यूस करता है। ये गैस हम डरहम्स ट्यूब में देख लेते हैं दोस्तों। एग्जाम्पल के रूप में करें तो हिल सीरम शुगर जो होता है वो न्यूमोकोकाई और गोनोकोकाई के लिए किया जाता है। इसमें ग्लूकोज, लैक्टोज, शुगर का यूज किया जाता है। इसी में इसका एग्जाम्पल होता है दोस्तों, यानी कि Sugar media में अहम सीरम शुगर न्यूमोकोकाई और गोनोकोकाई को ग्रोथ कराने के लिए करते हैं दोस्तों। ऐसे बैक्टीरिया का इसमें ग्रोथ कराया जाता है जो शुगर उनके फेवरेट होते हैं, जो ग्लूकोज, लैक्टोज और सुक्रोज का फर्मेंटिंग करते हैं दोस्तों। अब दोस्तों अगला हमारा जो मीडिया है वो मीडिया हमारा है एरोबिक और एनारोबिक में। तो दोस्तों जितने भी प्रकार के बैक्टीरिया हमने पढ़ा वो सब थे एरोबिक। को कैसे थे? एरोबिक थे। लेकिन कुछ बैक्टीरिया जो होते हैं वो एनारोबिक कंडीशन में ग्रो करते हैं। किसमें ग्रो करते हैं? एनाएरोबिक कंडीशन में ग्रो करते हैं। तो हम पढ़ेंगे anaerobic media. Anaerobic aerobic media दोस्तों जितने हम लगभग पढ़े हैं, Differential media और selective media, enrichment media, enrich media, transport media, ये सब एरोबिक कंडीशन में होते हैं दोस्तों। लेकिन एनारोबिक कंडीशन में यानी कि इसमें हम एरोबिक कंडीशन नहीं देंगे, यानी ऑक्सीजन नहीं प्रेजेंट रहेगा और या रहेगा भी तो बहुत ही लो मात्रा में रहेगा, यानी बहुत ही कम रहेगा। तो दोस्तों these are use for cultivation for anaerobic bacteria. हम देख लेते हैं, इस पर लिख देते हैं these are used for These are use for these are use for anaerobic anaerobic bacteria bacteria. इसके एग्जाम्पल की बात करें दोस्तों तो एनारोबिक मीडिया का जो उदाहरण है वो है thio thio glycolate glycolate broth, thioglycolate broth. दोस्तों ये एनारोबिक मीडिया का उदाहरण है। इसमें ऑक्सीजन की मात्रा बहुत ही यानी कि ना के बराबर होती है। दोस्तों अब हम जानते हैं यूज ऑफ कल्चर मीडिया। तो दोस्तों यूज की बात करें तो एक ही बात बात निकल के आती है कि हम बैक्टीरिया को ग्रो कराने के लिए, उनको ग्रोथ कराने के लिए एक माध्यम देते हैं, वही होता है हमारा कल्चर मीडिया। ग्रोथ कराने के लिए हम बैक्टीरिया को ग्रोथ कराने के लिए हम कल्चर मीडिया का प्रयोग करते हैं। इनका आइडेंटिफिकेशन करने के लिए हम कल्चर मीडिया का प्रयोग करते हैं। दोस्तों यदि मिक्स पॉपुलेशन है बैक्टीरिया का, मिक्स पॉपुलेशन है तो उसको हम पता करने के लिए स्पेशल बैक्टीरिया को उसमें ग्रो करा देते हैं मिक्स पॉपुलेशन में। मान लीजिए हमको विब्रियो चाहिए तो उसको हम विब्रियो जैसे मीडियम का देंगे, उसको मीडियम देंगे तो वो ग्रो हो जाएगा। या फिर L L F, L L F, L F और एन एल एफ बैक्टीरिया को ग्रो कराने के लिए कर देते हैं, जिससे वो कलर शो करता है और हमें पता चल जाता है कि कौन सा बैक्टीरिया है, एल एफ है या एन एल एफ है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों हमने आज पढ़ा कि कल्चर मीडिया क्या होता है, कल्चर मीडिया कितने प्रकार के होते हैं, बेस ऑन उस physical state, based on their consistency हो गया, यानी फिजिकल स्टेज, कंसिस्टेंसी और एरोबिक और एनारोबिक मीडिया। दोस्तों हमने उसमें पढ़ा बेस्ड ऑन फिजिकल स्टेट के हिसाब से पढ़ा तो हमने पढ़ा solid media, semi solid media और Liquid media. दोस्तों उसके बाद में हमने आइडेंटिफिकेशन ऑफ बैक्टीरिया किया कि बैक्टीरिया का आइडेंटिफिकेशन कैसे करते हैं। कंपोजिशन हमने पढ़ा कि बैक्टीरिया का कंपोजिशन क्या क्या होता है, जैसे water, electrolyte, peptone, meat, blood, serum और अगार, ये मिलकर कल्चर मीडिया बने होते हैं। और आइडेंटिफिकेशन ऑफ बैक्टीरिया में हमने shape, size, odour, surface, consistency, colour और इवोल्यूशन को देखा दोस्तों। उसके बाद में फिर हमने पढ़ा स्पेशल मीडिया के बारे में। स्पेशल मीडिया में हमने पढ़ा इनरिच मीडिया। इनरिच मीडिया का जो उदाहरण है वो दोस्तों ब्लड अगार और चॉकलेट अगार है। फिर उसके बाद हमने पढ़ा enrichment media. Enrich media, enrichment media liquid media होता है। इसके जो उदाहरण होते हैं tetrathionate broth, alkali peptone water और फिर उसके बाद हमने पढ़ा Selective media. Selective media में हमने पढ़ा डी सी ए यानी डीऑक्सी चॉकलेट साइट्रेट अगार और बी एस ए पढ़ा बाइल साल्ट अगार। डी एस सी जो होता है वो साल्मोनेला के ग्रोथ कराने के लिए करते हैं और बी एस ए जो होता है उसको हम विब्रियो को ग्रोथ कराने के लिए करते हैं। फिर हमने पढ़ा Differentiate media, उसमें हमने पढ़ा मैकांकी और क्लेट के बारे में। क्लेट का फुल फॉर्म होता है cysteine lactose electrolyte deficiency agar. और Differentiate media का जो कंपोजि-, कंपोजिशन होता है दोस्तों होता है प्लांट्स के हिसाब से, यानी peptone lactose agar, neutral red, sodium taurocholate. उसके बाद में फिर हमने पढ़ा L F N L F यानी कि lactose fermenting, non lactose fermenting और एल एल एफ यानी late lactose fermenting. L F में हमने पढ़ा कि ये पिंक कॉलोनी प्रोड्यूस करते हैं और इसमें उदाहरण आते हैं क्लेबसिएला और ई कोलाई। उसके बाद में पढ़े फिर पढ़ा हमने एन एल एफ, यह पेल कलर यानी कि कलरलेस कॉलोनी शो करते हैं और इसके अंतर्गत स्यूडोमोनास, प्रोटियस, साल्मोनेला, सिलेंजिलेला आते हैं। फिर हमने पढ़ा इंडिकेटर मीडिया के बारे में। इंडिकेटर मीडिया के बारे में हमने पढ़ा कि ये जब बैक्टीरिया ग्रो करता है तो एक कलर शो करता है। इसके अंतर्गत हमने पढ़ा मैकांकी और ब्लड के आकार के। दोस्तों इंडिकेटर मीडिया में एक आता है विल्सन एंड बायोलोर मीडिया जो कि साल्मोनेला टाइफी को ग्रो कराने के लिए करते हैं। फिर हमने पढ़ा Transport media के बारे में। Transport media में हमने पढ़ा कि इसको ट्रांसपोर्ट करने के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए हम इस मीडिया का प्रयोग करते हैं। इस मीडिया में हमने पढ़ा B R media, buffer glycerol saline transport media, Stuart transport media जिसको हम ब्लड कल्चर में करते हैं, और बी आर मीडिया का उपयोग हम विब्रियो कॉलोनी में करते हैं। उसके बाद में फिर हमने पढ़ा Sugar media. हमने जाना कि लैक्टोज, फ्रक्टोज और ग्लूकोज Sugar media के उद-, में आते हैं, इनके द्वारा बैक्टीरिया ग्रो करते हैं। उसके बाद में फिर हमने पढ़ा एरोबिक और एनारोबिक मीडिया। लगभग सारे मीडिया जो होते हैं वो एरोबिक मीडिया होते हैं, लेकिन एनारोबिक मीडिया यानी कि उसको कम ऑक्सीजन या बिल्कुल ही ना ही ऑक्सीजन चाहिए होता है, जैसे कुछ बैक्टीरिया ग्रो करते हैं एरो-, एनारोबिक मीडिया में। इसके एग्जाम्पल था थायोग्लिसराइड ब्रॉथ होता है दोस्तों। फिर हमने पढ़ा यूज के बारे में, यानी कि कल्चर मीडिया का यूज क्या होता है, तो ग्रोथ कराने के लिए, आइडेंटिफिकेशन के लिए, मिक्स पॉपुलेशन को शो करने के लिए और L L F N L F के बारे में हमने पढ़ा। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा कृपया कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों यदि आपको कल्चर मीडिया का प्रिपरेशन और मेथड देखना है कि कैसे कल्चर मीडिया करते हैं तो हमारे अगले वीडियो को ज़रूर देखें। तब तक के लिए बाय बाय।